Hello everyone, myself Pankaj Kumar Singh. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BOMBAY DUCK के बारे में। BOMBAY DUCK जिसको कॉमन नेम है बुमालो, बोम्बिल और बुमला भी बोलते हैं, ठीक है। BOMBAY DUCK का साइंटिफिक नेम हार्पेडॉन नेहेरियस है। चलिए बात करते हैं कि BOMBAY DUCK जो नाम पड़ा उसकी ओरिजिन कैसे हुई, BOMBAY DUCK नाम की ओरिजिन कैसे हुई। तो ऐसा माना जाता है कि ब्रिटिश रूल में बॉम्बे में सबसे ज़्यादा BOMBAY DUCK का प्रोडक्शन हो रहा था, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता था बॉम्बे में और बहुत ही कम प्राइस में बॉम्बे में ये फ़िश अवेलेबल थी। तो बंगाल के लोगों में ये अवेयरनेस आ गई या उन्हें किसी ने बताया कि बॉम्बे में ऐसी मछली है एक जिसका प्राइस बहुत ही कम है और बहुत ही ज़्यादा अबंडेंस में पाई जा रही है। तो बंगाल के लोगों ने डिसाइड किया कि क्यों ना इस फ़िश को हम लोग बॉम्बे से बंगाल इंपोर्ट कर लेते हैं। तो उस वक्त ट्रांसपोर्टेशन का एक ही मीडियम था, वो था रेल रोड। रेल रोड के थ्रू ही सारा सामान इधर से उधर जा रहा होता था। तो हुआ ये कि जो बॉम्बे से बंगाल जो एक मेल ट्रेन जा रही होती थी, मेल मतलब कि जिसमें चिट्ठियाँ वगैरह जा रही होती थी, चिट्ठी, न्यूज़पेपर, ये सा और जो भी सामान होता था वो उसी ट्रेन से जाती थी। उस ट्रेन में ही BOMBAY DUCK को रख के भेजा जाने लगा बंगाल में। तो हुआ ये कि रॉबर्ट क्लाइव के पास जब ये BOMBAY DUCK पहुँची तो रॉबर्ट क्लाइव ने इसका जो स्मेल किया तो बोला कि इसका स्मेल बिल्कुल सेम है जो जिस कि जो उस ट्रेन में जो सामान आ रहे हैं, जो चिट्ठियाँ आ रही हैं, उसके जैसा ही इसका भी स्मेल है। उस वक्त से इसका नाम बॉम्बे डाक था। डाक, डाक मतलब वो जो लेटर और चिट्ठियाँ जो आती है वो डाक, उससे उससे रिलेटेबल उसका नाम पड़ा था बॉम्बे डाक। लेकिन टाइम टू टाइम प्रोनाउंसिएशन में चेंजेस हुई और उस बॉम्बे डाक से BOMBAY DUCK में अब ये कन्वर्ट हो गया इसका नाम। प्रॉक्सिमेट कंपोजिशन की बात करें BOMBAY DUCK की तो मॉइस्चर 90%, प्रोटीन 9.10, फैट 0.7, ऐश 0.9, ठीक है। मॉइस्चर 89.3 है, अप्रॉक्सीमेटली 90% लेते हैं। साइंटिफिक क्लासिफिकेशन की बात करें अगर BOMBAY DUCK की तो phylum Chordata, class Actinopterygii, ray-finned fishes में आता है ये, ऑर्डर ऑलोपीफॉर्मिस जिसमें कि लिजर्ड फिश आती है, फैमिली सिंडोंटिडी, लिजर्ड फिश वाली ये फैमिली है, sub family Harpadontidae, Bombay ducks, genus Harpodon, species Harpodon nehereus and Harpodon squamosus. दो स्पीशीज आती है जीनस हार्पेडॉन के अंदर में, Harpodon nehereus and Harpodon squamosus. ये BOMBAY DUCK का पिक्चर है, आप देख सकते हैं। लार्ज हेड है, इलोंगेटेड बॉडी है, slender body, thin body, trilobed caudal fin आपको दिख जाएगा यहाँ पे, ट्राइलोब कॉडल फिन है, लार्ज हेड है, इलोंगेटेड बॉडी है, स्लेंडर बॉडी है, ठीक है। और ये ब्राउनिश से ग्रेइश वाइट कलर के, वाइट कलर के ये होते हैं। ओके, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स की बात करें अगर तो Harpodon genus comprise of two species, Harpodon nehereus and Harpodon squamosus. Body slender है, सॉफ्ट है, जेलेटिनस इन अपीयरेंस है और फॉस्फोरेसेंट फीचर देखा गया है इनके अंदर कि इनकी बॉडी बहुत ही शाइनी होती है और चमक आता है इनके बॉडी से। अगर डार्क के, डार्क में देखेंगे हम लोग तो इनकी बॉडी से शाइन आता है, ठीक है। लार्ज हेड है, small eyes, cleft of the mouth wide and deep, lower jaws prominent है इनके, Depressible teeth in the jaws, caudal fin trilobed. ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है इस BOMBAY DUCK का कि इनका जो कॉडल फिन होता है वो ट्राइलोब्ड होता है। ये बहुत ही, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, JRF के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, caudal fin is trilobed. Scales commence opposite to the origin of the dorsal fin, colour brownish to greyish white. Okay, distribution की अगर बात करें तो वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन है इनका, from Zanzibar to China, seas and estuaries of India, East Pakistan, Burma and Straits of Malacca जो कि मलेशिया साइड में पड़ता है। In India it occurs in large quantities on the west coast, in Gulf of Kutch, Gulf of Cambay in Gujarat, along the Konkan coast of Maharashtra, particularly in Colaba and Thane district. On east coast it is taken in small number along the Coromandel coast, in appreciable quantities along the Andhra Odisha coast in the estuaries of West Bengal. ठीक है, शोलिंग बिहेवियर इनकी एक और कैरेक्टरिस्टिक है, शोलिंग बिहेवियर पाया गया इनके अंदर। आ, एक कॉन्सेप्ट पहले समझ लेते हैं, शोलिंग बिहेवियर और स्कूलिंग बिहेवियर। ओके, दो टर्म होता है, शोलिंग और स्कूलिंग। शोलिंग में क्या होता है कि बेसिकली ये S H O A L shoal mates, ये क्या होता है कि ये ओकेजनली गैदर करते हैं, ओकेजनली जब या फिर कोई कम्युनिटी बेसिस पे या सोशल गैदरिंग होती है इनकी, एक सोशल गैदरिंग की टर्मिनोलॉजी यूज होता है शोलिंग बिहेवियर के लिए। These are shoal mates, एक सोशल गैदरिंग शो करते हैं। Social gathering in the sense कि ये इनकी जो गैदरिंग होती है वो बिल्कुल इनका जो मूवमेंट होता है वो इंडिपेंडेंट होता है, एक दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं होते ये, बस ये एक साथ ग्रुप में इसलिए रहते हैं ताकि रिप्रोडक्शन में हेल्प हो जाए, डिफेंस मैकेनिज्म के लिए एक साथ रहते हैं ग्रुप में, और फीडिंग हैबिट के लिए रहते हैं। और स्कूलिंग में क्या होता है कि they move in the same direction, all the fishes in schooling behavior moves in the same direction. That's the major difference in shoaling and schooling fishes. Okay, तो शोलिंग बिहेवियर देखा गया है BOMBAY DUCK के केस में। और they inhabit deep water offshore on sandy mud bottom for most of the year, but also gathers in large shoals in deltas of rivers to feed during monsoon. Benthopelagic species है, मेनली डिबर्सल है, लेकिन फीडिंग हैबिट के लिए ये मिड वाटर और पेलाजिक भी बन जाती है। ओशनोड्रामस माइग्रेशन शो करते हैं, ओशन के अंदर ही माइग्रेट करते रहते हैं ये। Depth range 50 metre. Food और फीडिंग हैबिट की अगर बात करें तो अर्ली स्टेज में ये प्रॉन्स के ऊपर फीड करते हैं। एज द ग्रोथ प्रोग्रेस, जैसे जैसे बड़े होते हैं तो इनका जो फीडिंग है वो प्रॉन्स से हट के फिशेस पे जाता है, क्लूपिट्स पे फीड करते हैं, क्लूपिट्स, हिल्सा शैड और सार्डिन वाले। As the fish grows, clupeids make up 60% of the food, while the percentage of the prawn varies between 74 to 78. और जैसे ये एडल्ट स्टेज में पहुंचते हैं तो क्लूपिट 37.8 हो जाते हैं और प्रॉन 47.8। मतलब जैसे जैसे ये एडल्ट साइज़ के होंगे वो फिश पे फीडिंग इनकी ज़्यादा बढ़ जाती है। और ये बहुत ही वोरेशियस फीडर है, कार्निवोरस हैबिट है इनकी और कैनिबलिस्टिक फीडर है। It does not show preference for any particular type of food but feeds mainly on fishes and crustaceans. ये इनके फूड आइटम है प्रॉन्स और क्लूपिट्स। ओके, फीडिंग एडेप्टेशन की बात करें तो wide gape of the mouth and elongated lower jaw enables the fish to swallow large size prey. ठीक है, teeth in both the jaws are thin, long and recurved which prevent the prey from escaping. ठीक है, ये इनका एडेप्टेशन है। टीथ बहुत थिन होते हैं, लॉन्ग होते हैं, जो प्रे को एस्केप करने से रोकते हैं। Stomach is greatly distensible. Distensible मतलब कि इलास्टिक स्टमक है, जैसे ही कोई ऑर्गेनिज्म जाता है तो ये अपनी स्टमक उसका जो होता है वो एडजस्ट कर लेता है, उस ऑर्गेनिज्म के साइज के हिसाब से उसका जो स्टमक है BOMBAY DUCK का वो एडजस्ट कर लेता है। For example BOMBAY DUCK of 210 millimetre long has a 250 millimetre trichiurus in its stomach. Trichiurus hair tail, ठीक है, लार्ज हेड हेयर टेल इसको बोलते हैं। BOMBAY DUCK is a continuous breeder, but two peaks of spawning is seen, that is from November to December and March to April. अगर ईयरली वाइज साइज़ की बात करें तो फर्स्ट ईयर में 50 मिलीमीटर के होता है ये, सेकेंड ईयर में 150, थर्ड ईयर में 230 एंड फोर्थ ईयर में 290। एवरेज साइज जो इनका जो हाईएस्ट किया है मैक्सिमम वो 290 मिलीमीटर होता है। रिप्रोडक्शन की बात करें अगर तो इनकी सेक्सेस जो होती हैं वो सेपरेट होती है, मेल अलग होते हैं, फीमेल अलग होते हैं, सेपरेट सेक्स होते हैं। हर्माफ्रोडिटिज्म अभी तक नहीं देखा गया है। There also no external sex differentiating character, कोई एक्सटर्नल सेक्स डिफरेंशिएटिंग कैरेक्टर्स भी नहीं देखा गया है। मैच्योरिटी की बात करें तो मेल्स के केस में टेस्टिस जो है वो डिफ्रेंशिएट होते हैं जब मेल 170 मिलीमीटर लॉन्ग हो जाता है। फीमेल्स के केस में 120 टू 140 मिलीमीटर लॉन्ग जब फीमेल जाती है तो टेस्टिस, सॉरी ओवा डिफ्रेंशिएट हो जाता है। Testis in male and ova in female. Testis male में 170 मिलीमीटर पर डिफ्रेंशिएट हो जाता है और फीमेल में ओवा जो है वो 120 टू 140 मिलीमीटर पर डिफ्रेंशिएट हो जाता है। स्पॉनिंग सीजन और स्पॉनिंग पीरियडिसिटी, दो पीक सीजन होते हैं इनके ईयर में, बात हो गई है October to April, May to September, ठीक है। क्राफ्ट एंड गियर जो इनके लिए यूज़ होता है, जो सबसे मोस्ट पॉपुलर है वो है डोल नेट, जो कि एक टाइप का बैग नेट है, ठीक है। स्पेलिंग यहाँ पे गलत हो गया है, डबल एल है, एक ही एल होगा, सिंगल एल होता है, डी ओ एल, ठीक है। द बैग नेट्स और डोल nets on the west coast in Maharashtra Gujarat में यूज़ होता है। गिल नेट्स और खांडेरी इन गुजरात, खांडेरी। बिहुंडी जाल और फिक्स्ड बैग नेट, जिस फिक्स्ड बैग नेट का टाइप, बिहुंडी जाल एक्चुअली एक फिक्स्ड बैग नेट है जो estuaries of Bengal and Matla river में यूज़ होता है, Matla river. Dol net is operated in depth varying about 15 to 50 meter. Operation being carried out at greater depth at season advances. इस एक्चुअली इस पीपीटी में मैंने डोल नेट का डायग्राम नहीं दिखाया, जो कि मैं कवर करूँगा अपने लेटर लेटर प्रेजेंटेशंस में, जिसमें मैं क्राफ्ट्स और गियर के बारे में एक्सप्लेन करूँगा। वहाँ पे डोल नेट कैसे ऑपरेट करता है और डोल नेट कैसा दिखता है वो सब मैं दिखा दूँगा उसमें, लेकिन इसमें मैं नहीं दिखाया अभी। In Gujarat the gill net Khanderi is operated in the ten mile zone between Kosamba and Kolak. Andhra Pradesh में बोट सीन का यूज़ करते हैं, जो कि कैटामेरन से ऑपरेट करते हैं, टू कैटामेरन से ऑपरेट करते हैं बोट सीन को, Irgavela. Fixed bag nets are used in Odisha coast and Bihundi jaal is used in the West Bengal from October to June. Future fishery aspect की बात करें तो इसका BOMBAY DUCK का एक्सप्लॉयटेशन रोकने के लिए बेसिकली हमें देखना चाहिए कि हमारी करंट जो हम लोग फिशिंग कर रहे हैं इंटेंसिटी क्या है और हमारी जो Level of fishing intensity क्या हो सकती है उसके हिसाब से ही हमें फिशिंग करना चाहिए ताकि हम एक मैक्सिमम सस्टेनेबल यील्ड डेवलप कर सकें। और study on the migration migratory habit eggs larva पे बहुत ज़रूरी है और स्पॉनिंग सीजन के बारे में जानकारी रखना ज़रूरी है ताकि जो भी एक्सप्लॉयटेशन है उसे हम रोक सकें। Emphasis on the laminated Bombay duck, European Union ने इसे बैन कर दिया था। BOMBAY DUCK के जो एक्सपोर्ट है उसको बैन कर दिया था। क्यों? क्योंकि जो BOMBAY DUCK है वो ड्राइड फॉर्म में ही बेसिकली एक्सपोर्ट होता है, जबकि यूरोपियन यूनियन का जो ट्रेड का जो डेटा है उसमें वो बोलता है कि बेसिकली वो फ्रीजिंग और कैनिंग प्रोडक्ट्स को ही एक्सेप्ट करते हैं, तो इसलिए BOMBAY DUCK के ऊपर बैन लगा दिया गया था। लेकिन तो इसके बाद कारण उनका जो एक्सपोर्ट है वो पोटेंशियल डिक्रीज़ हो गया था, इसलिए उनका लैमिनेटेड BOMBAY DUCK का पोटेंशियल बढ़ाना पड़ेगा ताकि हम लोग इसका एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़ा सके। Study of fluctuation of annual catches will be helpful in predicting fishing success on a short term basis. Okay, that's all, thank you. अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिए, और आगे इसी तरह के और लेक्चर्स और वीडियोज़ आते रहेंगे जो भी fisheries से रिलेटेड होंगे वो सब आते रहेंगे। और अभी सभी अपने fisheries फ्रेंड्स से आप शेयर कर सकते हैं fisheries कम्युनिटी में। थैंक यू सुनने के लिए।